ओम नमो भगवते वासुदेवाय। आइए आज हम बात करेंगे पूर्णिमा व्रत कब है और इस बार पूर्णिमा व्रत किस दिन है और पूर्णिमा में क्या करना है इस बार। तो मैं आप लोग बताऊंगा, ये जो पूर्णिमा पड़ रही है मार्च के महीने में, इसमें आप लोग व्रत करें। व्रत के साथ साथ आप लोग विशेष भगवान का आराधना करें और इसमें जप भी करना बहुत ही अच्छा फल प्राप्त होगा इस बार। इसलिए ये जो पूर्णिमा पड़ रही है इस बार, जिस दिन होलिका दहन है अट्ठाईस मार्च को, अट्ठाईस मार्च दिन रविवार दो हज़ार इक्कीस को पूर्णिमा व्रत है और उस दिन बहुत बड़ा महासंयोग इस बार बना है। तो आप लोग इसका जरूर लाभ लें और कमेंट के माध्यम से ओम नमो भगवते वासुदेवाय अवश्य लिखें। तो इस बार जो महासंयोग है इसमें अगर आप लोग कुछ सिद्धि करना चाहते हैं, अगर कुछ काम आप लोगों का नहीं हो रहा है, बार बार कोई इसमें विघ्न बाधाएं आ रही हैं, मतलब आप लोगों का किसी न किसी के कारण निराशा हाथ लग रहा हो, तो उसको सिद्ध करने के लिए, उस कार्य को शीघ्र सिद्ध करने के लिए, मतलब आपका कार्य में जो भी रुकावट आ रही है वो खत्म हो जाए, तो उसके लिए आप लोग अट्ठाईस मार्च को अवश्य सिद्धि करें, अवश्य जप करें। आप लोगों को रात के समय दस बजे से लेकर के सवा दस बजे के बीच में स्नान ध्यान करके शुद्ध वस्त्र पहन करके साफ सुथरा अपने घर में मंदिर के सामने या किसी स्वस्थ स्वच्छ जगह पे बैठ जाना है। आसन बिछा करके बैठेंगे, एक घी का जोत जला लेंगे, घी का जोत प्रज्वलित करके आप जो है वहाँ बैठ जाएंगे। एक रुद्राक्ष का माला ले लेंगे और एक पात्र में गंगा जल ले लेंगे। गंगा जल से पहले अपने शरीर के ऊपर छींटा लगाएंगे और जल पी लेंगे। तीन बार पीना होता है, ओम केशवाय नमः, ओम नारायणाय नमः, ओम माधवाय नमः। तीन बार जल पी करके हाथ धो लें। उसके बाद आप लोग रुद्राक्ष की माला से सर्वप्रथम ओम गंगणपतये नमः एक माला, एक सौ आठ की एक माला करेंगे। उसके बाद जब एक सौ आठ हो जाएगा एक माला, तो आप लोग माला को घुमा लें। इसलिए जब एक माला हो जाता है तो उसको राउंड फिगर नहीं करते, घुमाते नहीं है, उसको हम लोग ऐसे घुमा लेते हैं, पूरा जो है गोल नहीं घुमाते हैं, उसको बदल लेना चाहिए घुमा के। फिर पुनः जप प्रारंभ करें। कोई भी जप करते हैं तो सर्वप्रथम एक माला भगवान गणेश का अवश्य करना चाहिए। जब आप भगवान गणेश का एक माला कर लेंगे, माला को ऐसे घुमा करके, उसके बाद भगवान नारायण विष्णु भगवान का आप जप करेंगे।
अब जप कौन से मंत्र का करना है वो आप लोग सुन लें। बहुत ही सरल मंत्र है, आप सब लोग सभी लोगों को याद होता है। मंत्र है ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, इस मंत्र का पांच माला जप आप लोगों को करना है। अगर पांच माला आप लोग जप कर लिए तो आपके कार्य में जो भी विघ्न बाधाएं आ रही हैं, आपके कार्य में जो भी रुकावटें आ रही हैं, वो शीघ्र आदि शीघ्र अगर भगवान का कृपा आपके ऊपर प्राप्त हो गया तो अगले दिन ही आपका कार्य पूर्ण हो जाएगा। जो आपका कार्य रुका हुआ है, बार बार आपको निराशा हाथ लग रहा है, अगले दिन ही अवश्य आपको खुशखबरी मिल जाएगी, आपका कार्य हो गया। तो आप लोग अगर इस विषय में कुछ जानकारी लेना चाहते हैं तो कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं, जानकारी ले सकते हैं। और जब आप जप करके उठेंगे तो आसन के नीचे थोड़ा एक चम्मच जल चढ़ा लें और उस जल को इस उंगली से लेना है, मस्तक में और नेत्रों में लगाना। बोलना होता है ओम शक्राय नमः, ओम इंद्राय नमः, इस तरह बोल करके अपने मस्तक में लगा लें। इस बार जो पूर्णिमा है बहुत ही महासंयोग लेकर के आ रहा है, तो आप लोग इसका लाभ अवश्य लें और आप लोग के जीवन में इसका बहुत ही एक महत्वपूर्ण फल आप लोगों को प्राप्त होगा अगर आप लोग इस संयोग के दिन जप या पूजा करेंगे। इस दिन भगवान सत्यनारायण का व्रत करें और सत्यनारायण का कथा करें। स्नान दान जो है वो अगले दिन है, अट्ठाईस को व्रत करना है और व्रत करके अगले दिन उनतीस तारीख को जिस दिन रंगवाली होली है उस दिन गंगा स्नान करना हो तो गंगा स्नान करें। कुछ दान पुण्य करना है तो आप लोग उनतीस को दान पुण्य कर सकते हैं और अट्ठाईस को व्रत रखना है और कथा कर सकते हैं। तो आइए इस वीडियो से विदा लेते हैं। जो लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं कमेंट में ओम नमो भगवते वासुदेवाय अवश्य लिखें। अगर किसी को कुछ पूछना हो तो नीचे लिखे गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। तो आइए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।